दिटिजन्सिप एमेंडमेंट बिल ये कोई उपकार नहीं है ये अतीत में जो अन्याय हुआ है उसका प्रायस चित है मुझे उमीद है कि बिल जल्द से जल्द संसत से पास होगा और भारत मामें भारत मामें आस्था रखने वालों के सभी ही तो की रख्षा करेगा खोकलो जल्पना कल्पना खंभाबना आखंकार अंट पोडिल सिल्चर अर जनक भात नागरी कट्टा हंखुदोनी बिधियो खिक्रे ग्रिहित अखब बुली स्पस्त खुखना प्रधान मंत्री नरेंडर मोदीर 2019 तर लुकाख भारनेर बासनर रना दुन्दुर भी बजाई बड़ा कट प्रधान मंत्री नरेंडर मोदीय कोरिले खेई बिखेहिक आरु गुरुष्ट पुर्णख भुखना बिगत बोहु दिन धरी जी बिखई तुए आताटकोई सर सालाफ कोरिसील अखमत खेई खंडर भत अन्ती मुहर मारीले प्रधान मंत्री नागरी कट्ट खंखुधनी बिध्यक गुनू उपकार नहाई नागरी कट्ट खंखुधनी बिध्यक ओती तथ हुआ अन्नाय और प्रायसित्र नागरी कट्ट खंखुधनी बिध्योक जनतार भाबना आरू जीबन और होईदे जोलित एनेट हरान और आभेगिक मंतव बकरी सिल्सर और जनकभात प्रधान मंत्री नरें ज्रमोदिये कोरीले हमारी सरकार सिटिजन्सीप एमेंड्मेंट बिल उस पर भी आगे बढ़ रही है ये बिल बावनाओं से जुड़ा हुआ है लोगों की जिन्दगियों से जुड़ा हुआ है पूरे विश्व में यदि कहीं भी मा भारती में आस्था रखने वाले किसी बेटे बेटी को प्रसाडित किया जाएगा तो वो कहां जाएगा क्या उसके पासपोर्ट का रंग ही देखा जाएगा क्या रक्त का कोई रिस्ता नहीं होता है क्या मा भारती अपने बेटे बेटी को अपने बच्चों को अपने आचल में जगा नहीं देगी उनकी पुकार नहीं सुनेगी ठीक है अतीत में गल्तियां हुई होगी विभाजन के समय की नीतियों में जो कमिया रही मैं उसके विस्तार में नहीं जाना चाहता लेकिन उन गल्तियों का प्रायस्चित आवश्चक है सात्यों इसी सोच के साथ बहुत मन्थन के बाद हर कसोड़ी पर कसरे के बाद हर पहलू पर सोचने के बाद अथक परिस्रम के बाद 2016 में सिटिजन्सिप एमेंडमेंट बिल लाया गया सिटिजन्सिप एमेंडमेंट बिल ये कोई उपकार नहीं है ये अतीत में जो अन्याय हुआ है उसका प्रायस्चित है जो माभारती मास्रद्दा रखते है उन पर ये बड़ा दाइत्व है मुझे उमीद है कि बिल जल्द से जल्द संसत से पास होगा और भारत मामें भारत मामें आस्था रखने वालों के सभी हितों की रख्षा करेगा नागरी कत्ट हंखुधनी विध्यक हंखड़त ग्रिहित हब सिल सरर ए बिजय हंकलप हमार हत अंखगरहन करी बड़ा कर हाजार हाजार जनतार हमख़त प्रधान मंत्री प्रोटेस्ट रूथी नागरी कत्ट हंखड़त ग्रिहित हब केमलीमानी नहोई राष्टियों नागरी पंजीर पड़ा प्रोक्रित अकुनु भाड़ोती और नाम बात पुरी नाजाई गुलिऊ बड़ाक बखिक आस्वस्ट कोड़ी ले प्रोधन मंत्री है साथियों में यहाँ आप सभी को ये बरोसा दिलाने के लिए आया हूँ कि नेशनल रजिस्टर अप सिडिजन्शिप एन आर्ची आपको फिर से बरोसा देता हूँ कोई भी हिंदुस्तानी नागरिक कोई भी भारतिय नागरिक उसमें से नहीं छुटेगा ये मैं आपको विस्वार जलाता हूँ दसकों से लटका ये फैसरा अगर जमीन पर उतार पा रहा है तो इसके पिछे आप सभी का त्याग और समर पर ये ही उसकी सबसे बड़ी ताकत है अहते डूदीन और पूर्वे केंड्रियो केबिने ते अखम सुक्तिर स्वयनोंग डफार कार्चर उपाइन और बाबे उस्तो स्टोरियों हमिती गथन करा रखिधान तलवार प्रखंगोर राज हुआ कबाद उठापन करीले ड़धन मंत्रिये असम एकोर्ड कब हुआ था आपको यहाँ देना असम एकोर्ड के क्लोज 6 जो 30-35 साल से लड़का हुआ था उसको लागू करने का फैसला हमारी सरकार ने कर लिया है डुहेजार उन्नोइसर लुकाखमार निर्भासनर प्राक्खनात बराकुपईत्यकार सिन्सर और बीजाय खांकल पखमार हाथ अंखग्रहन करार पूरबे प्रधान मंत्रिये मोनीपुर और इम्फलात के बाताव आंठा गाथनी खुभावत बुठान करे मुलत डुहेजार उन्नोइसर लुकाखमार निर्भासनर प्राक्खनात मोनीपूर और सिन्सर और बीजाय खांकल पखमार हाथ अंखग्रहन करी प्रधान मंत्रिये बजाले निर्भासनी रनकिंगा कैमेरा पर सन्नोबक्रिस्नो पे गुर्खोईटे सिल्सर और प्रागोर्व जुटिने ओग पीजुस कांटिदास अरुजाकिर हुसेन, NewsLive